तो एपिसोड की शुरुआत में हमें देखने को मिलता है कि ऐश एक सपना देख रहा होता है और उस सपने में ऐश के सामने एक बड़ा सा ड्रैगन होता है, जिसके तीन मुंह होते हैं और वो ड्रैगन ऐश को बोल रहा होता है कि ऐश बहुत समय बाद मिले तो तुम अब Pokémon मास्टर बन ही गए। मुझे अभी भी याद है कि तुम बचपन में कहा करते थे कि देखना ड्रैगन, मैं एक दिन सबसे ताकतवर Pokémon मास्टर बनूंगा। लेकिन तभी ऐश कहता है कि तुम हो कौन, मैं तो तुम्हें जानता भी नहीं, क्या तुम एक Pokémon हो? तभी ड्रैगन बोलता है कि क्या ऐश तुम मुझे सच में भूल गए, तुम्हें याद नहीं कि तुमने मुझसे एक वादा किया था? तभी ऐश कहता है वादा? कैसा वादा? मैंने कोई वादा नहीं किया, मैं तो तुम्हें जानता भी नहीं, तुम हो कौन? तभी वो ड्रैगन कहता है कि मैं हूँ Zentos, the god of destruction. तुम आर्सेस को तो जानते ही होगे, वो द क्रिएशन गॉड है जो इस यूनिवर्स को क्रिएट किया है, और मैं डिस्ट्रॉयर हूँ जो इस यूनिवर्स को डिस्ट्रॉय कर सकता हूँ। और इससे पहले कि ऐश उस ड्रैगन से कुछ पूछ पाता, उसका सपना टूट जाता है और वो उठ जाता है और पूरे दिन इसी सोच में रहता है कि क्या वो जो सपने में ड्रैगन था जो खुद को डिस्ट्रॉयर बता रहा था, क्या वो मेरी गलतफहमी थी या सच्चाई? चलो छोड़ो, जाने देते हैं। तभी सीन चेंज हो जाता है और हमें दिखाया जाता है कि ऐश, पिकाचू और ऐश केचम के सभी Pokémon बहुत खुश होते हैं और एंजॉय कर रहे होते हैं, क्योंकि अब अपना ऐश Pokémon मास्टर बन चुका था और अपने ऐश के सभी Pokémon के साथ ऐश एक ट्रिप प्लान करता है। ऐश ने ब्रॉक और मिस्टी को भी ज्वाइन करने के लिए बुलाया था और वो लोग अब कल ट्रिप का प्लान कर रहे हैं। ऐश अपना पूरा दिन अपने Pokémon के साथ मस्ती करते हुए बिताता है और फिर वहाँ पर प्रोफेसर ओक आ जाते हैं और ऐश को पूछते हैं कि ऐश अब आगे क्या करने का प्लान है। तभी ऐश प्रोफेसर ओक को बताता है कि कल वो अपने दोस्तों के साथ एक ट्रिप प्लान कर रहा है जिसमें उसके सारे Pokémon जाएंगे उसके साथ। तभी प्रोफेसर ओक बताते हैं कि ऐश बहुत अच्छी बात है, तुम्हें जाना चाहिए, लेकिन संभल कर, अभी तक जो भी Pokémon मास्टर बना है उन पे खतरे ही खतरे आए हैं। तभी ऐश कहता है कि प्रोफेसर ओक, हाँ मैंने माना कि Pokémon मास्टर पे खतरे आते हैं, लेकिन मैं सबसे अलग हूँ, लेकिन तब भी आप कहते हैं तो मैं अपना ध्यान रखूँगा। इसके बाद सीन चेंज हो जाता है और ऐश हमें फिर से सोते हुए दिखता है और फिर से एक बड़ा सा ड्रैगन, वही तीन मुंह वाला, ऐश के सामने आता है और कहता है ऐश तो तुमने ट्रिप प्लान कर ही ली, तो तुम अपने सारे पोकेमॉन्स और अपने दोस्तों के साथ ट्रिप पर जा रहे हो। तभी ऐश पूछता है तुम्हें कैसे पता और मैं फिर से सपने में हूँ, आखिर तुम हो कौन? तभी ड्रैगन कहता है कि ऐश ये सब छोड़ो और मिस्ट्री आइलैंड पे जाने की तैयारी करो। तभी ऐश कहता है मिस्ट्री आइलैंड, और फिर से ऐश का सपना टूट जाता है।
और ऐश के घर अब ब्रॉक मिस्टी आ जाते हैं और अब ब्रॉक पूछता है तो ऐश हम ट्रिप पे कहाँ जाने वाले हैं? तभी ऐश कैचम के मुंह से गलती से मिस्ट्री आइलैंड निकल जाता है और तभी ब्रॉक पूछता है क्या मिस्ट्री आइलैंड ये कहाँ पे है? तभी ऐश ब्रॉक और मिस्ट्री को बताता है कि कल उसके सपने में एक ड्रैगन आता है जिसका नाम जेंटोस होता है और वो कह रहा था कि वो गॉड ऑफ डिस्ट्रक्शन है। और दूर से प्रोफेसर ओक इन सब की बातें सुन लेते हैं और प्रोफेसर ओक उनके पास आके कहते हैं क्या जेंटोस, मैं उसे जानता हूँ, क्या वो तुम्हारे सपने में आया था? तभी ऐश कहता है प्रोफेसर ओक क्या आप उसे जानते हैं? तभी प्रोफेसर ओक बताते हैं कि वो जब छोटे थे तो उन्होंने अपने डैड से the god of destruction Zentos की कहानियाँ सुनी हैं कि वो आर्सियस से भी ताकतवर हैं और वो चाहते तो पूरे Pokémon वर्ल्ड को डिस्ट्रॉय कर सकते थे। तभी ऐश, ब्रॉक और मिस्टी उस आइलैंड पे जाने के लिए बहुत एक्साइटेड हो जाते हैं और प्रोफेसर ओक से वहाँ जाने का रास्ता पूछते हैं। अब प्रोफेसर ओक कहते हैं कि तुम लोग को बहुत चौकन्ना रहना पड़ेगा क्योंकि कहा जाता है वहाँ पर सारे पोकेमॉन्स की आत्मा घूमती है, वो जहाँ पर भी वहाँ Pokémon जाते हैं वो मर जाते हैं। और फिर प्रोफेसर ओक मिस्ट्री आइलैंड का मैप देते हैं ऐश को। तभी ऐश कहता है प्रोफेसर ओक मुझे एक और चीज़ चाहिए। तभी प्रोफेसर ओक बोलते हैं क्या हुआ ऐश, अब क्या चाहिए तुम्हें? तभी ऐश कहता है कि ऐश कि प्रोफेसर ओक मुझे अपने सारे पोकेमॉन्स को ले जाना है तो मेरे पास इतने पोकेबॉल्स नहीं है, क्या आप मुझे पोकेबॉल्स दे सकते हो? तभी प्रोफेसर ओक कहते हैं हाँ क्यों नहीं ऐश, ये लो। अब आगे।